साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। इंडी अलायंस के लोग भले ही दिल्ली के रामलीला मैदान में हुंकार भर रहे हों, सबने तस्वीरें देखी, पूरी दुनिया हिला देने की बात कह रहे हों, एक से बढ़कर एक दोस्ती की तस्वीरें दोस्तों, सब लोग गले मिलते हुए, हाथ मिलाते हुए, मगर असलियत तो कुछ और ही दिख रही है। ये वो नहीं है जो इंडी अलायंस की बैठक में दिल्ली में दिख रही है, रामलीला मैदान में दिख रही है। क्योंकि मैं अगर सिर्फ एक राज्य महाराष्ट्र की बात करूं तो यहां तो दोस्तों सब कुछ गड्ढमड्ढ हो गया है। और हकीकत यह है कि Congress, उद्धव की शिवसेना और शरद पवार की पार्टी फ्रेंडली फाइट करेगी। महाविकास अघाड़ी, सोचिए फ्रेंडली फाइट क्या होता है भाई, या तो चुनाव लड़ते हैं या नहीं लड़ते हैं। ऐसा थोड़ी कि आपने कहीं खड़ा किया किसी उम्मीदवार को, बोलेंगे नहीं नहीं हमने तो खड़ा कर दिया है लेकिन इसको वोट मत दीजिएगा, ऐसा कोई कहता है क्या? और ये भी फ्रेंडली फाइट एक आध सीट नहीं बल्कि कई सीटों पर दोस्तों। इसमें तीनों दल, Congress, शिवसेना उद्धव ठाकरे वाली और शरद पवार की एनसीपी, इनमें विवाद है। जानते कौन कौन सी सीट है? दक्षिण मध्य मुंबई, उत्तर पश्चिम मुंबई, सांगली, भिवंडी, इन सीटों को लेकर तो तीनों के बीच लड़ाई हो रही है, सहमति नहीं बन पा रही है। उद्धव ने तो दक्षिण मध्य मुंबई, उत्तर पश्चिम मुंबई और सांगली, इन तीनों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं दोस्तों। और इनमें से तीन सीट जो है, दक्षिण मध्य, उत्तर पश्चिम और सांगली, इन तीनों पर Congress भी दावा कर रही है और शुरू से दावा कर रही है। और इसी तरीके से एक भिवंडी सीट है दोस्तों, यहां पर Congress पार्टी और शरद पवार का जो गुट है उनके बीच लड़ाई चल रही है। अब देखिए मजेदार चीज क्या हुई दोस्तों कि जब सहमति नहीं बन रही है तो Congress ने कहा फ्रेंडली फाइट करेंगे। अब क्या हुआ कि संजय राउत साहब एकदम फुफकार उठे। उन्होंने कहा कि उद्धव की शिवसेना बाकी सीटों पर भी अपने उम्मीदवार खड़े कर देगी। कई जगहों का नाम बताया, दूसरे राज्यों का नाम बताया। जानते इसके बाद क्या हुआ? Congress ने उद्धव ठाकरे को औकात दिखा दी, एकदम औकात दिखाई और साफ कहा कि हमारे बिना तो उद्धव ठाकरे एक भी सीट नहीं जीत सकते। महाराष्ट्र की बात की है। और खुद संजय निरुपम जो Congress के दिग्गज नेता है, RahulGandhi के करीबी हैं, उन्होंने लंबा चौड़ा पोस्ट कर दिया है। देख लीजिए ना संजय निरुपम का क्या लिखा है। जब Congress नेतृत्व ने कुछ सीटों पर फ्रेंडली फाइट का प्रस्ताव दिया तो उबाठा ग्रुप बिलबिला गया है। अब उबाठा पता नहीं क्या लिख रहे हैं। उबाठा के अंतर्राष्ट्रीय प्रवक्ता ने Congress को धमकी दी है और कहा है कि सभी सीटों पर फ्रेंडली फाइट करिए।
इस बिलबिलाहट का कारण क्या है? क्योंकि उबाठा ग्रुप बिना Congress के सपोर्ट के एक भी सीट नहीं जीत पाएगा। ये मेरी खुली चुनौती है, संजय निरुपम कह रहे हैं। वैसे भी मुंबई के मराठी भाषी समाज में उबाठा ग्रुप के खिलाफ जबरदस्त नाराजगी है। उम्मीद करता हूं कि इस माहौल में Congress नेतृत्व प्रवक्ता की गीदड़ भपकी में नहीं आएगा, वरना महाराष्ट्र से Congress को हद पार करने का पुख्ता इंतजाम कर दिया गया है। ये Congress वाले किस पर लिख रहे हैं आप देखिए ना, संजय राउत के लिए लिख रहे हैं, शिवसेना उद्धव ठाकरे के लिए लिख रहे हैं। अब आप खुद सोचिए कि ये लड़ाई कितनी गहरी है। दरअसल दोस्तों, महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी का अभी गठबंधन भी नहीं हुआ है और शिवसेना जो उद्धव ठाकरे की है, असल शिवसेना तो एकनाथ शिंदे के पास है। उद्धव ठाकरे की पार्टी ने समझौता करने से पहले ही सत्रह सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है और शिवसेना उद्धव ने जिन सत्रह सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा की है उसका नाम भी बता देता हूं। रायगढ़, रत्नागिरी, ठाणे, परभणी, बुल्ढाना, यवतमाल, वाशिम, छत्रपति संभाजीनगर, शिरडी, दक्षिण मुंबई, उत्तर पश्चिमी मुंबई, उत्तर पूर्व मुंबई, दक्षिण केंद्रीय मुंबई, सांगली, मावल, हिंगोली, उस्मानाबाद, नासिक। सोचिए, गठबंधन हुआ नहीं। अब जाहिर है दोस्तों, उद्धव ठाकरे के एक तरफा ऐलान से Congress नेता नाराज हो गए। Congress के नेता संजय निरुपम खास करके, क्योंकि उत्तर पश्चिम मुंबई को गढ़ समझते हैं, वहीं से चुनाव लड़ना चाहते हैं। लेकिन उद्धव ठाकरे ने क्या किया, उनकी सीट से अमोल कीर्तिकर को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है। अब संजय निरुपम भड़क उठे, शिवसेना पर निशाना साधते हुए कहा, देखिए भाषा देखिए, वो खिचड़ी चोर का चुनाव में साथ नहीं देंगे। कोरोना के समय का मामला है, उसको खिचड़ी चोर बोल रहे हैं। अब शिवसेना के एक तरफा, शिवसेना मतलब उद्धव ठाकरे की पार्टी के एक तरफा फैसले पर संजय निरुपम ने इसके साथ Congress हाईकमान को भी अल्टीमेटम दे दिया और कहा कि यदि एक हफ्ते में उन्हें उत्तर पश्चिम मुंबई से टिकट नहीं मिलता है तो वो हर निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। और इतना ही नहीं कहा संजय निरुपम ने, यह भी कहा कि Congress यदि महाराष्ट्र में अपना हित चाहती है तो गठबंधन तोड़ देना चाहिए। और इसी के बाद Congress ने फ्रेंडली फाइट की बात कही। वैसे उद्धव ठाकरे ने मुंबई की एक और सीट है दोस्तों, दक्षिण मध्य लोकसभा सीट, अनिल देसाई के नाम की घोषणा कर दी, जबकि इस सीट से Congress वर्षा गायकवाड़ को अपना उम्मीदवार बनाना चाहती है। इस तरह से उद्धव ठाकरे के एक तरफा ऐलान से जो मुंबई का पेंच है ना, वो जबरदस्त फंस गया। सारी पार्टियां लड़ रही हैं। उसी तरीके से दोस्तों पश्चिम महाराष्ट्र में एक सीट है सांगली। यहां शिवसेना जो उद्धव ठाकरे की पार्टी है, उन्होंने चंद्रहार पाटिल के नाम की घोषणा कर दी। अब Congress तो लगी हुई थी कि हमको सीट मिल जाए, मगर ये तो उलझ गई। और सांगली के मिराज में आप समझ लीजिए जो 22 मार्च की रैली थी, वहां उद्धव ठाकरे ने चंद्रहार पाटिल के नाम का ऐलान किया। आप सोचिए, Congress को लगता है इस बात की जानकारी थी और इसीलिए Congress ने इस रैली का बाइकॉट किया था। आप देखिए इनके दिल मिल रहे हैं, गले मिल रहे हैं या कुछ भी मिल रहे हैं, या जैसे आत्मा और शरीर की बात केजरीवाल करते हैं ना, तो इनकी आत्मा नहीं मिल रही है, शरीर ही मिल रहे हैं जो रैली में दिखाया। पहले उद्धव ठाकरे दोस्तों सांगली के बगल में कोल्हापुर सीट चाहते थे, एक और सीट बता रहा हूं, लेकिन शरद पवार ने छत्रपति शिवाजी महाराज के वंशज शाहू जी महाराज को Congress के टिकट पर चुनाव लड़ने के लिए राजी कर लिया। अब इससे कोल्हापुर पर शिवसेना उद्धव गुट का दावा कमजोर हो गया, वो तो स्थिति में नहीं रहा। और जब कोल्हापुर हाथ से निकल गया तो उद्धव ठाकरे ने क्या किया, सांगली से अपना उम्मीदवार खड़ा कर दिया। आप समझ रहे हैं ये कौन सा गणित चल रहा है। और Congress कोल्हापुर के साथ साथ दोस्तों अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए सांगली से चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन उद्धव ठाकरे ने Congress की रणनीति पर पानी फेर दिया। अब Congress कह रही है कि सांगली की वजह से गठबंधन टूट सकता। आप सोचिए एक एक सीट पर कितनी लड़ाई है, क्योंकि सांगली सीट के हाथ से निकलने पर महाराष्ट्र की Congressparty कुछ नहीं कर पा रही है। अब वो सीट शेयरिंग का पूरा मामला आला कमान पर छोड़ दिया है, सब कुछ SoniaGandhi तय करेंगी, क्योंकि उद्धव ठाकरे ने दोस्तों गठबंधन में सीटों के बंटवारे से पहले ही सत्रह सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। उन्होंने किसी की नहीं सुनी। एक तरीके से देखिए तो उन्होंने गठबंधन पर ही सवाल खड़ा कर दिया है। और Congress और शिवसेना की जो लड़ाई चल रही है सीटों की, खास करके उद्धव की शिवसेना, मैं बार-बार बोल रहा हूं, इसमें एक और पार्टी थी वंचित बहुजन अघाड़ी। इसने देख लिया कि जब ये ही नहीं संभल पा रहे हैं, यही नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, तो हमारा क्या होगा। तो वंचित बहुजन अघाड़ी ने गठबंधन तोड़ दिया और शिवसेना के एक तरफा ऐलान से उन्होंने तो तोड़ा ही, शरद पवार भी नाराज हो गए। और शरद पवार ने दोस्तों खुलकर बयान दिया कि उद्धव ठाकरे ने गठबंधन धर्म का पालन नहीं किया है। और आज स्थिति यह है कि वंचित बहुजन अघाड़ी गठबंधन तोड़कर अपने उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर चुकी है और लगे हाथ शरद पवार ने भी वही काम किया, पांच उम्मीदवारों की सूची उन्होंने भी जारी कर दी। अब जो सूची उन्होंने जारी की, इसमें भी एक दिलचस्प चीज बताता हूं। सुप्रिया सुले को, अपनी बेटी को बारामती से तीसरी बार मौका दिया है और सुप्रिया सुले बारामती से वैसे इस समय भी लोकसभा की सदस्य हैं, लेकिन जानते हैं यहां उनका मुकाबला किससे है?
अपने भाई अजीत पवार की पत्नी जो डिप्टी सीएम है सुनेत्रा पवार से। है ना दिलचस्प? और जो शरद पवार की पार्टी ने जो पहली लिस्ट जारी की, मैं कुछ नाम भी बता देता हूं। डिंडोरी से भास्कर भागरे, बारामती से सुप्रिया सुले, वर्धा से अमर काले, थिरूर से डॉक्टर अमोल कोल्हे, अहमदनगर दक्षिण से नीलेश लंके। अब ये तो इंडी गठबंधन की बात है दोस्तों, मगर दूसरी तरफ देखिए तो महाराष्ट्र में एनडीए बिना किसी शोर शराबे के अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर रहा है, लेकिन महाविकास अघाड़ी की लड़ाई पर भी ये पैनी नजर बनाए हुए हैं। इनको पता है, ये कुछ भी सार्वजनिक रूप से ये नहीं बता रहे कि मेरा कितना तुम्हारा कितना, सबने घोषणा शुरू कर दी है, मगर इंडी अलायंस के लोग लड़ रहे हैं और कुछ नहीं दिख रहा है। तो कुल मिलाकर साथियों, सीट शेयरिंग के मामले पर जब इंडी अलायंस गठबंधन धर्म का पालन नहीं कर सकता है, तो इस गठबंधन की सरकार में नीतियों के मामले में कैसी खींचतान होती होगी, ये समझना कोई मुश्किल नहीं है। जब आप सीट ही नहीं बांट, बांट पा रहे हैं तो सरकार कैसे चलाएंगे? और ये तो आप महाराष्ट्र में भी देख चुके हैं, ये यूपीए के समय देख चुके हैं। और यही कारण है दोस्तों कि इंडी अलायंस की सरकारों में पॉलिसी पैरालिसिस जैसी स्थिति पैदा हो जाती है और पूरी शासन व्यवस्था ठप पड़ जाती है। महाराष्ट्र में पहले चरण के चुनाव में वैसे तो अब तीन हफ्ते का भी वक्त नहीं बचा है, मगर इनकी लड़ाई जारी है। नतीजे क्या होंगे आप खुद अंदाजा लगा लीजिए। बाद में ये लोग कहेंगे कि ईवीएम का दोष देंगे, ईवीएम के बारे में बताएंगे। अरे भैया, जब तुम सीट ही नहीं सॉल्व कर पा रहे हो तो चुनाव क्या जीतोगे? और ये बात याद रखना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपसे निवेदन है कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।